तरस्कार गुड इवनिंग मैं हुई खान गुपता आज एक और हार का सामना करना पड़ा 24 गंटे पहले हमने चर्चा की थी इस बात को लेकर कि T20 में न्यूजिलेंड भारत को परिशान करता है लेकिन भारत तो शानदार टीम है चारेज से वन डे सीरीज जीत कराये थे लेकिन आज 40 ओवर के खेल में 180 डिग्री का यूटर न्यूजिलेंड ने पहले 220 रन बना दी, 211 रन बना दी जब कर धुनाई हूँ और फिर जब लगा भारत इन किंडिशन में कम से कम लड़ेगा, अच्छी तरह लड़ेगा एक बार फिर टॉप ओर्डर फ्लॉप असीरन से भारत को हार मिली है, T20 में ये भारत की अब तक की सबसे बड़ी हार है सबसे बुरी हार है, मेरे साथ आज दो खास मैमान हैं, इन से सुनते हैं कि भारत की हार की वज़े क्या है और क्या वाकी में भारत की जो एक्सपरिमेंटेशन है, वो सही रास्ते पर चल भी रही है सरी भाई है, मदन जी है, सवाल यह है कि क्या प्लेइंग 11 में बहुत जादा एक्सपरिमेंटेशन तो नहीं शुरू हो गया वर्ल्ड कप को देख रहे हैं, लेकिन वो यह ना कि पास में देखते नहीं कुली प्यादवाज नहीं खेले, खेली एक्सपरिमेंटेशन के चकर में नहीं खेले विजे शंकर को क्या भारत वर्ल्ड कप में एक स्पेशलिस्ट नमबर तीन के तौर पर देख रहा है क्योंकि उनको बैट्समेंट के तौर पर खिला लिया, गेन बाजी करा ही नहीं लिशप पंट ने रन भी नहीं बनाए और जितनी गेले वो खेले, जिस तरह की शॉट्स उनों ने खेली लग रहा था कि नाजूग मौके को वो समझी नहीं पाए और टौप ओडर लगातार फ्लॉप है, लगातार फ्लॉप है, मतलब फ्लॉप ही है अब हैमिल्टन से शुरू करें, वेलिंटन वंडे देखें और वेलिंटन T20 देखें सनी भाई, मैं बदलिबाजी से शुरू करता हूँ वहाँ पर आप 55 रणों पर 8 विक्टे गवादी थी, आप थे वहाँ पर उसके बाद 18 रण पर 4 विक्टे अगले वंडे मैच में उसके बाद भारत रिकवर करके जीत गया, आज फिर आप से 70 पर 6 थे लगाता तीन पारियें ऐसी होगें सनी भाई, जहाँ पर आपका टॉप और जो है लगातार फ्लॉप हो रहा है देखिए इसलिए ये दिखाता है कि रोहिच छर्मा और शिकर्थ हवन की शुरूआत, अच्छी शुरूआत करके दिखाना बाकी के बल्लेबाजों के लिए, वह कितनी एहन बात है, जब वो अच्छी तरह से शुरूआत करते हैं, जब उनकी साज़दारी को सतर असी कभी कभी सौ के उपर की साज़दारी होती है, तो फिर बाकी के जो बल्लेबाज है, नमबर थीन, चार, पाथ, छे, उनको आसान बनता है, तो यह बिलकुल हमें ध्यान में रखना चाहिए, कि कितनी इंपोर्टन जोड़ी है यह हमारे पास, जो जिनोंने हमें ज़ इसा होता है, पर अगर रोई चर्म आची करदावन अच्छी शुबाद करके दिखाएंगे, तो फिर बाकी लोगों के दिखते नहीं आती है, सही बात है, सनी बाई, लेकिन कहते हैं कि आप एक्सपेरिमेंटेशन जो मर्जी करते रहें, वर्ल्ड कप की एक दो जगे ही तो सभी सबात हो रही थी कि सलामी बल्लेबाज, आपको शुरुआ द लेते हैं अच्छा है तो आप पीछे से एक एक्ट्रा बालो डाले जिए ताहिए जितने भी मैचे जिता है दो तिन सालों में और बॉलर्स ने काफी अच्छी बॉलिंगे आपको जादा जादा लिए अगर रणी कम बने अगर यहीं टार्गट वां शिच्टी वान एटी होता तो जिता हैंगे अगर उन्होंने मैच जिताया पर आज का हारन का हारने का कारण मैं तुमिता हूं कि बॉलिंग को फिल्डिंग इन्हें साथ नहीं दिया क्योंकि एक कैच भी है इस 2020 शॉटर फॉर्मेट में अगर ड्रॉप होता है तो बहुत जादा पांतर बदा हमने किये ए जीदने की कोशिश हो आप अगर कप्तान हो या आप अगर कोच हो तो आपकी तवज्ज़ किस चीज़ में होगी आप एक्सपरिमेंटेशन करेंगे ज्यादा या फिर आप करेंगे मुझे हर मैच जीतना है देखिए दोनों का मिश्रन होना चाहिए थोड़ा सा एक्सपरिमेंटेशन होना चाहिए क्योंकि जो वोलक अप जो होना है वो दो तीन मैने में वोलक अप होना है जो आपकी फाइनल मतलब स्कौर्ड जो बननी है उसके तोड़ी सी एक्सपरिमेंटेशन तो होनी चाहिए और इस T20 मैच में आपको थोड़ा सा अंदाजा मिल सकता है कि किस तरह की मानसिकता है आपकी जो खिलाडी है जो मतलब जिन पर आपकी निगाहें हैं जैसे कि विजाई शंकर या रिशाफ पंथ तो फिर उनको देखना होता है कि T20 में भी देखे कि 500 के लिए कैसे वो सूट हो पर हां मैस तो जीतना है पर क्योंकि T20 का वर्ल कप October 2020 में मतलब और देड़ साल है तो मैं इस जो यह जो श्रिंखला है T20 की श्रिंखला हो रही है इसको मैं इतना अगर यहां पर भारतिय टीम हार भी जाएगी तो मैं इतना निराशनी होंगा वहां हार तो नहीं जाना चाह आप अभी आपके वर्ल कप के लिए concentrate करें तो इसके लिए यह जरूरी है कि आपको विजय शंकर को मौका देना चाहिए आपको रिशापन को मौका देना चाहिए आपको क्रोणाल पंडिया को मौका देना चाहिए देखना उनको देखकर वो कैसे किस तरह से प्रेशर को हैं सब कहते हैं कि इन में एक्स फेक्टर है इनको वर्ल्ड कप लेकर जाया जाए आज जितनी देर उन्होंने बैटिंग की जो शौट्स उन्होंने कोशिश की लगता है कि वो टेस्ट क्रिक्ट के अपने सौग को भुला कर फिर वहीं से शुरू हुए एश्या कप में जो गलतिय है नहीं मैं समस्ता हूँ कि आज रवी शास्ती उनके साथ बैठेंगे रोहित शर्मा भी उनके साथ बैठेंगे उनको कहेंगे कि देखिए लिमिटेड ओवर्स क्रिकेट में भी आप चौथे गियर से शुरूआत नहीं कर सकते आपको अगर शुरूआत करनी है गाड़ी को पहले गियर से यह शुरूआत करनी है तो जब ये रिशप पंत को पता चलेगा कि जिस तरह से उन्होंने सिगने में शतक लगाया था टेस्ट में और ओवल में शतक लगाया था जिस तरह से उन्हें अपनी पारी को बिल्ड अप किया था वैसे लिमिटेड ओवर्स में बहुत जरूरी है और इसलिए उन पर विश्वास रखना चाहिए उन पर भरोसा रखना चाहिए उनको और मौके जने चाहिए सिर्फ रिशब पंकों करनाल Пांडे की बात करता हूं क्रोणालपांडे के बात बड़ी अच्छी मान सिकता विजे शंकर को आप मौके देज जो स्पॉर्ट होंगे वो आपको पता चलेगा क्या उसके लिए ये सूटेबल है की नहीं और इन यूवा खिराडियों पर भी निर्बर करेगा ना कि मौके जो मिलेंगे उन मौकों को भुनाया भी जाए क्योंकि वाके में मौके मिल रहे हैं मौकों को भुनाना भी है एक आप देते हैं मदन जी क्या देते हैं उसके लिए आपको तो अभी शास्तिने की इंटर्व्यू दिया है और मदन जी और सनी भाई से मेरा सवाल है सनी भाई वो कहते हैं कि हम फ्लेक्सिबिलिटी रखना चाहते हैं अपने बैडिंग ओर्डर में वर्ल्ड कप में हो सकता है कि विराट को एह मौकों पर कंडिशन के हिसाब से नंबर चार खिला जाए लेकिन मैं चाहता हूँ कि एक अच्छा नंबर तीन हो तभी मैं विराट को नंब उसमें टीम के लिए अच्छा रहता है देखिए चैंपिन्स टॉफी फाइनल में क्या हुआ था पाकिस्तान की खिलाफ पहले ओवर में रोहिच हर माउट होगे मौमद आमिर को उसके बाद में जब रोहिट जब विराट बल्लेबाजी करना है तो कंडिशन ऐसी थी कि जहा से इंपॉर्टन बल्लेबाज है विराट को लिए उनको अगर थोड़ी सी प्रोटेक्शन दी जाए नंबर चार पर खेलने के लिए तो जब शायद यह भी हो सकता है कि गेंग उस वक्त जब नंबर चार पर खेलने आएंगे तो गेंग उतनी हिलेगे नहीं तो उसका फाइ होगा आप इतिफाक रखते हैं बलकुल अठिफाक रखते हूं बिलकुल अधिफाक रखता हूं विसका नंबर तीन पे उनका नंबार है जहां परनाए प्लेक्सिबिल्टी बहुत ज़रुरी है वर रूभी कभी अगर आपको लगे पर डिपेंड करता है क्यू कि यह ताब प्रभाप प्लेयर है आपका नंबर वन और रोटेट दस्टारी लेकिन इसके लिए जरूरी है कि नंबर तीन तो चाहिए पहले नंबर चार ढूंटे रहे हैं अबादी राइडू ने वह पारी के लिए उसके बाद लगा शायद उनकी टिकेट पकी हो गई है लेकिन इसके ब सोचते हैं बहुत एक्स्परिमेंटेशन करते हैं तो उससे गड़बड भी हो जाती है जो शायद आज हुई कम से कम हो सकता है अगले दो T20 मुकाबदे जीत कर भारत सीरीज जीते लेकिन फड़ा-फड़ से जाएं यूट्यूब पर स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब करे रात आठ बजे ये बहस है आज के मैच को लेकर क्या बजे हैं क्या खुदी से हम ढीले हो गए नोडिफिकेशन की घंटी बिजाए और सनी भाई आप तो न्यूजिलेंड में थे उमीद है कि आप स्पोर्ट्स तक देख रहे थे वहाँ पर आज देखेंगे जी या बिलकुल उसी से तो मुझे बाकी की जो स्पोर्ट्स की न्यूस थी उसकी इंफर्मेशन मिलती थी और जिस तरह से भारती क्रिकेट सपोर्टर्स भी जो श्विंकला चल रही थी उसके बारे में क्या सोच रहे थी उसके बारे में भी पता चल रहा था तो हाँ उस व फड़ा फट सब्सक्राइब कीजिए और फिल्हाल इजास्ट दीजिए